Hello everyone, welcome to CUET Wallah. This is your friend Vipin Kumar Sharma and I am your CUET mentor. आज चर्चा करेंगे एक बहुत ही ज्यादा अमेजिंग टॉपिक के बारे में जो कि है 4 year graduation policy. अभी तक आपने सुना होगा कि बीएससी, बीकॉम, बीबीए, बीए, अगर आपको कोई भी डिग्री करनी है then that bachelor degree would be completed in only 3 years. तो सर 4 साल की जो policy है according to new education policy है क्यों लाई जा रही है? क्या student के ऊपर ये एक एडिशनल बर्डन है? क्या इसकी जरूरत थी भी, या फिर जस्ट student की एक साल और बर्बाद कराई जा रही है? क्योंकि यही सवाल पहले भी उठे थे जब एक साल में होने वाली बीएड यानी बैचलर्स ऑफ एजुकेशन की डिग्री को 2 साल की डिग्री में कन्वर्ट कर दिया गया था। काफी सारे स्टूडेंट्स नाराज हुए थे, लेकिन गवर्नमेंट का उसके पीछे एक बहुत अच्छा एम था to develop the good teaching methodology in teachers. जब वो 2 साल अपनी डिग्री में गुजारेंगे और उसमें एक कंपलसरी स्कूल इंटर्नशिप करेंगे तो वो ज्यादा बेहतर तरीके से स्टूडेंट्स के साथ कनेक्ट कर पाएंगे। और कुछ ऐसा ही वर्डिक्ट जो है गवर्नमेंट का यहां पर भी है। और आप जब जानेंगे कि ये 4 साल की Graduation क्यों लाई गई है तो शायद आप भी इस स्टेप को अप्रिशिएट करेंगे, because I can count upon different advantages जो कि आप खुद बोलेंगे कि yes it is very good for us. और 3 साल की Graduation में 1 साल बढ़ने के बावजूद भी आपका 1 साल बचेगा, and I will prove that up to you. So please make sure कि आप लोग हर चीज को बहुत गौर से समझें। गवर्नमेंट का एम क्या है? अगर हम 3 साल की Graduation को 4 साल में कराते हैं तो पहला जो हमारे दिमाग में सिग्नल जाता है वो ये जाता है कि यार हमारी तो 1 साल वेस्ट हो गई। यानी हम लोग ये सोचते हैं कि हमारा तो 1 साल जो है ये माइनस में चला गया। हम अगर 2023 में अपनी Graduation स्टार्ट करते हैं तो 26 में खत्म हो जानी चाहिए थी, लेकिन अब 27 में खत्म होगी, तो इसके बेनिफिट तो हमें नजर नहीं आ रहे। भारत में new education policy जो है मेरे दोस्त, उसके तहत अब क्या हो रहा है, हम लोग रिसर्च को बढ़ावा दे रहे हैं। हम लोग चाहते हैं कि हमारे देश में ज्यादा से ज्यादा लोग रिसर्च करें, और इसी चीज के चलते हुए हम लोगों ने एक डिग्री को पूरे तरीके से स्क्रैप कर दिया जिसका नाम है एमफिल। पहले स्टूडेंट्स क्या करते थे, Graduation करते थे जैसे कि बीएससी, इसके बाद ये आपका एक और पोस्ट Graduation करते थे जैसे कि एमएससी, और इसके बाद ये क्या करते थे, काफी बार एमफिल करते थे। और एमफिल की डिग्री करने पर इनको पीएचडी में 6 महीने का जो कोर्स वर्क होता है पीएचडी में स्टार्टिंग में, उसमें राहत मिलती थी, तो उसके बाद ये पीएचडी करते थे। लेकिन यहां पर पाया गया कि भाई अगर आप 3 साल के अंदर बीएससी कर रहे हो, 2 साल के अंदर एमएससी कर रहे हो, 1.5 से 2 साल के अंदर आप एमफिल कर रहे हो, और उसके बाद 3 से 5 साल की अगर आप पीएचडी कर रहे हो, तो एमफिल आपको कहां पर काम आई? अगर आपको पीएचडी ही करनी थी तो पीएचडी में तो आपका सिर्फ 6 महीने का कोर्स वर्क बचा इस एमफिल की वजह से, आपको फिर भी 2.5 से 4.5 साल तो देनी ही पड़ेगी।
तो एमफिल की वैल्यू अगर पीएचडी में सिर्फ 6 महीना लग रही है तो 6 महीना आप पीएचडी में एक्स्ट्रा दे दो ना, और एमफिल को आप मत करो। ये new education policy में एक बात रखी गई, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा जो स्टूडेंट्स हैं जिनको एक्चुअल कोर रिसर्च करनी चाहिए, जिनको पीएचडी करनी चाहिए, वो एक्चुअल में पीएचडी तक पहुंच ही नहीं पाते, क्योंकि वो बीच में एमफिल में ही फंस जाते हैं। उनको लगता है we have given ample time to our studies, जो कि जाहिर सी बात है सच भी है। अगर आप 3 साल की Graduation करते हो, 2 साल की मास्टर्स करते हो, फिर 2 साल की अगर आप एमफिल करते हो, तो आपको लगता है कि यार आप लोगों ने तो बढ़िया पढ़ाई कर ली है, अब 3 साल 4 साल आप पीएचडी को देने के लिए कभी भी हाँ नहीं भरोगे। And that's why government tried कि भाई ये जो एमफिल है इसको हम लोग क्यों ना स्क्रैप कर दें, जिससे कि बच्चा मास्टर्स के बाद डायरेक्टली किसमें जा पाए, पीएचडी में जा पाए, जिससे इसका रूट कंपैरेटिवली छोटा हो जाए। आप क्या करो, बीएससी करो, एमएससी करो और एमफिल इन्होंने मनाही कर दी करने के लिए, तो ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स क्या पीएचडी में जाएंगे? बिल्कुल जाएंगे। और देश को जरूरत है अपने आप को रिसर्च और इनोवेशन में स्ट्रांग दिखाने की, स्ट्रांग खड़ा करने की, और वो तभी होगा जब ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट पीएचडी में जाएंगे। अब इस रूट को और छोटा कर दिया गया है। अब मेरी बात को बहुत गौर से सुनना जो मैं बोलने वाला हूं। अब गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि आपको अगर बीएससी ऑनर्स की डिग्री मिलती है that will be completed by you in 4 years, तो आप क्या कर सकते हो, आफ्टर दिस 4 ईयर ऑफ बीएससी आप लोग डायरेक्टली पीएचडी में जा सकते हो। तो पहले पीएचडी में जाने का जो स्टैंडर्ड रूट था जो स्टूडेंट अपनाते थे उसमें कितने साल लग रहे थे, एक बार फटाफट से काउंट करो, 3 2 5 2 7 और उसके बाद आप पीएचडी में जा रहे थे। या मिनिमम भी अगर आप देखो बीएससी एमएससी करके जाओगे तो 5 साल तो लगेगी, लेकिन अब सिर्फ 4 साल की Graduation डिग्री के बाद आप डॉक्टरेट डिग्री के अंदर एडमिशन ले सकते हो। तो अब मुझे बताओ क्या ये माइनस वन ईयर है या प्लस वन ईयर है? मैं जानता हूं आप में से कई लोगों के आप विचार बदले होंगे कि सर आप सही कह रहे हो। If I would like to make my career in research, if I want to make my career in university teaching, in college teaching, मेरे को अगर पीएचडी चाहिए, मेरे को अगर एक साल पहले नेट का पेपर देना है, मेरे को अगर एक साल पहले गेट का पेपर अपीयर करना है, देन ये 4 साल की डिग्री मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी खास चीज कि स्टूडेंट्स को मिसकंसेप्शन है कि ये डिग्री जो है 4 साल की, ये कंपलसरी है। मेरे भाई ये कंपलसरी नहीं है और ये सबको मिलेगी भी नहीं। आपको लग रहा है जो आपके ऊपर बोझ है, एक्चुअल में वो एक इनाम है, वो एक खिताब है, वो एक एसेट है जो कुछ चुनिंदा बच्चों को ही दिया जाएगा। अगर आप first year, second year, third year में अपनी अटेंडेंस को 75% से ज्यादा रखते हैं, आप अपने मार्क्स को 75% से ज्यादा रखते हैं, तभी आपको फोर्थ ईयर की Graduation में एंट्री मिलेगी। अदरवाइज 3 साल में आपको अपनी Graduation की डिग्री दे करके रवाना कर दिया जाएगा। तो आपको फिर मास्टर्स करनी पड़ेगी, then you can get into PhD. तो ये 4 साल की जो Graduation है ये हर स्टूडेंट के लिए नहीं है। And this has got multiple exit options also. अगर आप समझ लीजिए, काफी बार ऐसा होता है, आपने देखा होगा कि काफी स्टूडेंट ने फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया और उसके बाद डिग्री छोड़ दी, है ना। सेकेंड ईयर में एडमिशन लिया, उसके बाद डिग्री छोड़ दी। थर्ड ईयर में एडमिशन लिया, उसके बाद आपकी Graduation पूरी हो जाती है एंड यहां पर आपका फोर्थ ईयर भी आएगी। तो अब क्या है कि काफी स्टूडेंट जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के बाद अपनी डिग्री छोड़ देते हैं, इनको तो कुछ मिलता ही नहीं है। ये जो दो लोग हैं इनको तो कुछ नहीं मिला। अब क्या कर दिया है गवर्नमेंट ने, अगर आप पहली साल पूरी करते हो अपनी डिग्री की तो आपको क्या मिलेगी, एक सर्टिफिकेट मिलेगी कि आपने एक पर्टिकुलर डिग्री के अंदर एडमिशन लिया था, आपने एक साल बकायदा पढ़ाई करी, एग्जाम दिए, you will be allotted a certificate for that. Second important thing, अगर आप दो साल अपनी पढ़ाई पूरी करते हो तो डिप्लोमा, जो कि बहुत ही ज्यादा बड़ी चीज होती है मेरे भाई, डिग्री के कंपैरिजन में थोड़ा सा नीचे होता है डिप्लोमा, बट कंपैरेटिवली जॉब दिलाने में आपका डिप्लोमा भी कंसिडरेबल रोल अदा करता है। यानी अगर आप Graduation में दो साल भी पूरे करते हो और तीसरी साल नहीं कर पाते हो ड्यू टू सम रीजंस, खाली हाथ नहीं जाओगे आप घर, एक साल करोगे सर्टिफिकेट मिलेगी उसी यूनिवर्सिटी की जिसमें आप पढ़े हो। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, दो साल करोगे डिप्लोमा मिलेगा, तीन साल करोगे तो डिग्री मिलेगी, बीएससी की डिग्री मिल जाएगी, बीए की डिग्री मिल जाएगी, और चौथी साल करोगे तो बीएससी ऑनर्स की डिग्री मिलेगी। अब ऑनर्स की डिग्री जो पहले आपको तीन साल में मिल जाती थी वो अब तीन साल में नहीं मिलेगी। अब आपको चौथी साल अगर एडिशनल रिसर्च प्रोजेक्ट करना है तो आपको चौथी साल देनी पड़ेगी और तब जाके आपकी डिग्री के आगे लिख के आएगा ऑनर्स। तो अब तीन साल में जो ऑनर्स मिलती थी वो तीन साल में नहीं मिलेगी, वो चौथी साल में मिलेगी। आई होप आपको बात समझ में आ गई होगी कि मल्टीपल एग्जिट ऑप्शंस है एंड मल्टीपल एंट्री ऑप्शंस भी हैं। समझ लीजिए आपने सेकंड ईयर में अपनी Graduation छोड़ दी थी, आप दोबारा से आकर के थर्ड ईयर में एंटर कर सकते हैं। वो अलग-अलग यूनिवर्सिटीज की अलग-अलग पॉलिसीज होंगी, तो अब ये बात एकदम जनरलाइज हम लोग नहीं बोल सकते, बट गवर्नमेंट का यही वर्डिक्ट है कि मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट ऑप्शन स्टूडेंट के पास होने चाहिए। और मुझे नहीं लगता कि इससे बेटर कुछ हो सकता था, क्योंकि काफी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, सिंस मैं मेडिकल साइंसेज वाले स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूं, तो ऐसे काफी स्टूडेंट होते हैं जो नीट की तैयारी करते हैं, दो-दो साल साइड में Graduation कर रहे होते हैं, बट उनके हाथ तो कुछ लगता ही नहीं। लेकिन यहां पर अगर दो साल कोई ड्रॉप मार के नीट की भी तैयारी कर रहा है और उसका नीट में सिलेक्शन हो गया, तो उसको साथ-साथ एक डिप्लोमा भी मिल रहा है, यानी कहीं ना कहीं उसकी मेहनत सफल हुई है, उसके हाथ में एक फिजिकल चीज आई है दोस्त, एक पेपर आया है जिसको वो आगे दिखा करके कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लेवरेज तो ले ही सकता है, राइट। सो पहली बात कि हमारे मन में जो डाउट था कि एक साल खराब हो रही है, एक साल खराब नहीं हो रही है, भाई एक साल बच रही है। If you want to go to the standard route of research, एक साल आपकी बच रही है, आप जल्दी पीएचडी कर सकते हो, आप जल्दी डॉक्टरेट की डिग्री हासिल कर सकते हो। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग जो आपको लग रहा है कि चार साल कंपलसरी है, वो कंपलसरी नहीं है, वो उन्हीं स्टूडेंट को मिलेगा जो डिजर्विंग होंगे, जो तीन साल अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से तपा करके बेहतर परफॉर्म करेंगे तीनों साल, उनको ये चौथी साल का लेवरेज मिलेगा, एडवांटेज मिलेगी। एंड ऑनर्स डिग्री लेने के लिए अब आपको चार साल पढ़ाई करनी पड़ेगी। एंड ये जो एक्स्ट्रा साल है ये आपका एक्चुअल में एक साल बचा रहा है स्टैंडर्ड रूट का।
तो इन सारी चीजों को आई होप आपने समझ लिया होगा। अगर आप देखें तो यूजीसी ने क्या कहा है, 4 ईयर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो है ये हम ले आ रहे हैं, जिसका नाम होगा fyup। और fyup के फायदे क्या है वो आप यहां पर देख सकते हैं। मौजूदा छात्र जो है ये भी एलिजिबल है fyup के लिए, यानी अभी करंटली लेट से कोई डीयू का स्टूडेंट है जो सेकंड ईयर के अंदर पढ़ रहा है, ठीक है, तो सेकंड ईयर में अगर उसका स्कोर अच्छा है, अटेंडेंस अच्छी है, तो वो थर्ड ईयर में जाते जाते ऑप्शन ले सकता है कि क्या मुझे अपनी डिग्री को एक 4 ईयर डिग्री में कन्वर्ट करना है, क्या मुझे फोर्थ ईयर चाहिए या मुझे फोर्थ ईयर नहीं चाहिए। इसके पास ये ऑप्शन जरूर रहेगा। तो करंटली जो भी स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं इन सम गुड यूनिवर्सिटीज, उनको ये एलिजिबिलिटी जरूर मिलेगी, ठीक है। 75% फीसदी से ज्यादा हासिल करने वाले स्टूडेंट्स को ही रिसर्च का मौका मिलेगा इन द फोर्थ ईयर, यानी डेजर्टेशन जो है इनकी वो होगी। डेजर्टेशन मतलब आप एक पर्टिकुलर टॉपिक लेकर, रिसर्च टॉपिक लेकर उसके ऊपर काम करते हो, एक साल जब आप काम करोगे तो आप रिसर्च के ज्यादा क्लोज हो जाओगे, ठीक है। तो आपको जो है ये 4 वर्ष का ग्रेजुएशन सिस्टम आई होप ठीक तरीके से समझ में आ चुका होगा। मैं बस आपको यही कहना चाहता हूं, ये अभिशाप नहीं वरदान है। मेरे टाइम पे अगर 4 ईयर की ग्रेजुएशन आ चुकी होती, रिसर्च कोर्स करके फटाफट पीएचडी में घुस जाते, एक साल बचती। और ऐसा ही आपको भी सोचना है, हर चीज का पॉजिटिव इनपुट आपको अच्छे तरीके से अपने पास रखना है। And if you want to get into the top universities possible, then आपकी हेल्प करने के लिए हम लोग लेकर आए हैं सफल बैच फॉर CUET। भारत के सबसे बेस्ट एडुकेटर्स आपको लैंग्वेज की, जीटी की और ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स की तैयारी करवा रहे हैं, जिनकी क्लासेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं और आने वाले टाइम में और भी सब्जेक्ट्स आपके यहां पर आ रहे होंगे which are very very unique, and you will be giving all your hard work to watch these lectures as well as to get the maximum output out of these lectures. मैं चाहता हूं कि जब हम मिलें एक साल बाद, डेढ़ साल बाद, दो साल बाद, कहीं भी कुछ भी जिक्र हो, किसी भी जगह से आप हमें केटर करें, काउंटर करें और हमें मैसेज करें, तो आप बताएं कि you are in a very good university and you are enjoying your course, you have got your favourite course of your favourite subject in the favourite university of yours. I want to see that happiness on your face and मुझे भी उससे बहुत खुशी होगी, हमारी पूरी टीम को उससे बहुत खुशी होगी। मैं आशा करता हूं कि आपको 4 ईयर की ग्रेजुएशन पॉलिसी समझ में आई होगी एंड अगर आपको ये पॉलिसी समझ में आई तो अपना सपोर्ट जरूर दिखाना और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर फैलाना। Thank you so much, lots of love, जय हिंद, बाय बाय। मिलता हूं आपसे अगले सेशन में। Thank you.